C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा चार की पाठ्य पुस्तक हमारे Aas Paas का पाठ छः, Omna ka safar, पृष्ठ सैंतालीस। Omna और उसकी पक्की सहेली राधा बहुत खुश थीं। वे साथ साथ ट्रेन से केरल जो जा रही थीं। Omna जा रही थी अपनी नानी के घर और राधा अपने परिवार के साथ छुट्टियाँ मनाने। Omna के अप्पा ही गए थे दोनों परिवारों के लिए टिकट बुक करवाने। सफ़र से दो दिन पहले ही राधा साइकिल से गिर गई और उसके दाएँ पैर की हड्डी टूट गई। डॉक्टर ने छह हफ्तों के लिए उसकी दाईं टांग पर प्लास्टर चढ़ा दिया और चलने फिरने के लिए भी मना कर दिया। राधा के परिवार को अपनी टिकटें रद्द करवानी पड़ी। राधा और Omna बहुत उदास हो गईं। कितनी तैयारी की थी दोनों ने मिलकर। राधा की माँ ने एक उपाय सुझाया। उन्होंने Omna से कहा, तुम अपने पूरे सफ़र की बातें diary में लिखती रहना। जब तुम वापस आओगी तब राधा तुम्हारी diary पढ़ लेगी। इससे तुम कोई बात भूलोगी नहीं और सफ़र में तुम्हारा समय भी अच्छा बीतेगा। दोनों सहेलियों को यह बात अच्छी लगी। Omna ने सफ़र में अपने साथ एक कॉपी रख ली और रास्ते की सभी बातें लिखती रही। Omna की diary के कुछ पन्ने तुम भी सुनो। पृष्ठ अड़तालीस। Omna की diary, 16 मई। दोपहर का समय था। स्टेशन पर पहुँचते ही हमने सबसे पहले अपने नाम रिजर्वेशन चार्ट में देखे। जल्दी ही ट्रेन प्लेटफॉर्म पर आ पहुँची। हमने देखा कि ट्रेन तो पहले से ही भरी हुई थी। आज सुबह सुबह ही यह ट्रेन गांधीधाम कच्छ से चली थी। ट्रेन की पहुँचते ही हलचल सी मच गई। एक ही दरवाजे से कुछ लोग उतर रहे थे तो कुछ चढ़ने के लिए धक्का मुक्की कर रहे थे। हम जैसे तैसे चढ़ ही गए और अपनी सीट ढूंढकर अपना सामान सीट के नीचे रख दिया। ट्रेन के चलने से पहले सभी अपनी अपनी सीटों पर बैठ चुके थे। कुछ देर बाद टिकट चेकर आया और उसने सभी की टिकटें देखीं। वह यह देख रहे थे कि सभी ठीक सीटों पर बैठे या नहीं।
अम्मा और अप्पा को नीचे वाली बर्थ मिली, उन्नी और मुझे बीच वाली। सबसे ऊपर वाली बर्थ पर कॉलेज के दो लड़के हैं। पृष्ठ उनचास। पास ही बैठे परिवार के दोनों बच्चे हमारे जितने ही लग रहे हैं। मैं उनसे बात ज़रूर करूँगी, पर थोड़ी देर बाद। मैं अब खिड़की के पास बैठी यह सब लिख रही हूँ। अम्मा ने खाने का डिब्बा खोल लिया है। ढोकला, चटनी, नींबू वाले चावल और मिठाई। कितनी सारी चीज़ें लाई हैं अम्मा। मेरे मुँह में तो पानी आ रहा है। बाकी बातें अब बाद में ही लिखूँगी। ट्रेन के डिब्बे के दरवाजे पर धक्का मुक्की क्यों हो रही थी? क्या तुमने कभी ट्रेन में सफ़र किया है? कब? अगर तुम सफ़र पर जाओ तो खाने पीने का क्या क्या सामान ले जाना पसंद करोगे और क्यों? टिकट चेकर के क्या क्या काम होते हैं? तुम टिकट चेकर को कैसे पहचानोगे? पृष्ठ पचास। सोलह मई। दोपहर का खाना खाकर कुछ लोग सो गए, पर मुझे नींद नहीं आई। मैं खिड़की से बाहर देखती रही। यहाँ बाहर सूखे भूरे मैदान दिखाई पड़े। कहीं कहीं छोटे छोटे गाँव भी दिखे। लग रहा था जैसे सभी भाग रहे हैं। पता है, जब ट्रेन इतनी तेज़ी से चलती है तो बाहर की सभी चीज़ें उल्टी दिशा में भागती दिखाई देती हैं। कुछ समय पहले बहुत गर्मी थी, अब शाम हो गई है और हल्की हल्की हवा चल रही है। बाहर आसमान संतरी रंग का दिखाई दे रहा है। सूरज जो डूब रहा है। मैंने अहमदाबाद में कभी डूबते सूरज पर ध्यान ही नहीं दिया। हम अभी अभी वलसाड़ स्टेशन से निकले हैं। वहाँ ट्रेन दो ही मिनट के लिए रुकी थी। स्टेशन पर खाने पीने की चीज़ें बेचने वालों का बहुत शोर था। चाय गरम, चाय। एक तरफ़ से आवाज़ आ रही थी, बटाटा बड़ा बटाटा बड़ा, पूरी साग, दूध, ठंडा दूध। लोग प्लेटफॉर्म पर खाने की चीज़ें खरीद और बेच रहे हैं। हमने तो खिड़की से ही केले और चीकू खरीद लिए थे। पृष्ठ इक्यावन। Omna ने खिड़की से बाहर क्या देखा? रेलवे स्टेशन पर क्या क्या चीज़ें बिकती हैं? सोलह मई। मैंने साथ बैठे बच्चों से दोस्ती कर ली है। वे हैं सुनील और एन।
वे अपनी दादी के घर कोझिकोड जा रहे हैं। सुनील ने मुझे कहानी की कुछ किताबें पढ़ने को दीं। मैं थोड़ी देर पहले बाथरूम में हाथ मुंह धोने गई थी, पर वहाँ पानी ख़त्म हो गया था। किसी ने कहा कि अब पानी अगले स्टेशन पर ही भरा जाएगा। पृष्ठ बावन। ट्रेन की बाथरूम में पानी ख़त्म क्यों हो गया? चर्चा करो। कल्पना करो कि अब तुम्हें ट्रेन में एक लंबे सफ़र पर जाना है। तुम अपने साथ मनोरंजन के लिए क्या-क्या सामान ले जाना चाहोगे? यहाँ स्टेशन पर काम करने वाले कुछ लोगों के चित्र दिए गए हैं। जैसे एक महिला टिकट बुक कर रही है, कुली सामान ढो रहा है, गार्ड हरी झंडी दिखा रहा है, कुछ लोग कुली के साथ रेलवे स्टेशन पर आ जा रहे हैं, वहाँ पर सफाई कर्मचारी है, गार्ड है। इनके बारे में अपनी कक्षा में चर्चा करो। Omna ka safar। अभी आप सुन रहे थे कक्षा चार की पाठ्यपुस्तक हमारे Aas Paas का छठा पाठ। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.